ये comparison 1 जानुरी 2020 से आज तक की है, ये period पसंद करने का कारण ऐसा है कि हम downfall और अपनों दोने एक साथ देख सकें। 1 जानुरी से मार्ज तक Nifty की 38% value कम हुई और सेम पिरियड में stock की 55-60% value निकल गई। जानुरी 2020 से current date तक 27% का reduction इस stock price में देखने को मिलता है। ये stock तो depreciate हो गया, देखिए कहां index का move और कहां stock का move। Long term में stock ने कैसा performance किया है, वो देखते हैं। 1-1 2014 को share price थी और index था। 6 साल बाद share price थी और index था। Lockdown में जब lowest point पर market थी तब 23 मार्ज 2020 को share price थी और index था। और current price है, और index है, अगर हमें nifty के मुकाबले बहुत ज्यादा कमाई करनी है तो हमारे stock में चार बाते होनी चाहिए। 1-1 लंबी यूदी में share price बढ़ती रहनी चाहिए। 2-जब market में बड़ी गिरावट आती है तो हमारा stock ज्यादा नहीं गिरना चाहिए, nifty के मुकाबले 3-जैसे ही market recover होती है, हमारा stock तेजी से recover भी करना चाहिए, nifty के मुकाबले 4-अमारा share अपने sector का top share होना चाहिए। इस वीडियो में हम देखेंगे के हमारा share nifty से better है या नहीं, यानि की पहले 3 points इस वीडियो में देखे जाएंगे, अगर आपको sector का top share चुनना है, तो उस वीडियो की link description में दी गई है 1-1-2014 को 1 लाग रुपए इस share में invest किये 6 साल बाद 1 जानिवरी 2020 को इस share में invest किये हुए 1 लाग रुपए हो गए मार्च में इस investment की value हो गई और current share investment की value है 1-1-2014 के दिन 1 लाग रुपए nifty 50 shares में invest किये 6 साल बाद 1-1-2020 के दिन nifty 50 में invest किये हुए 1 लाग रुपए हो गई मार्च 2020 में इस investment की value हो गई की वेल्यू है, nifty में appreciation जयदा हुआ है, इसलिए first point nifty ने जीत लिया है, second point nifty ने जीता, third point nifty ने जीता, three points में nifty जीत गया है, overall nifty जीता, यही figure chart में देखते हैं, यही एक लाख रुपे की अगर हमने 8% इंट्रेस से fix deposit की होती तो आज उसकी value हो गई होती FD के 8% के मुकाबले Nifty ने कितने percentage का return दिया यह share ने कितने percentage का return दिया आज अगर किसी को एक लाख रुपीज इंवेस्ट करने है तो वो क्या करे यह stock में इंवेस्ट करे Nifty 50 stocks में इंवेस्ट करे या FD में इंवेस्ट करे यह share के और Nifty के annualized return percentage हमने देखे है वही return percentage अगर भविश में भी continue होंगे तो एक साल के बाद क्या होगा कि की में इंवेस्ट करे प्रता है type कि में इंवेस्ट करेक्तṣ 선ह भी करे दो नग करेमा पूं जफे हमस्ट करेक्त्षण यह रहीं इंवेस्ट करना है और हो भविश गते हैं आम इंव करे बाद के router झाल झाल तेंक यू